हेलो मेरे दोस्तों, मैं राहुल और स्वागत है आप लोगों का आपके अपने YouTube channel RK Centre पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग एक ऐसे क्वेश्चंस को क्लियर करने वाले हैं जो कि आपके एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है। ठीक है दोस्तों, अभी ये जो क्वेश्चन है वो सेमेस्टर वन के AEC_1 Hindi के अंतर्गत पूछा गया, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ उसी के लिए, सेमेस्टर वन के लिए, ठीक है, ये सब जगह इंपॉर्टेंट होने वाला है जहां भी आपका ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो देखिए, अगर क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन आपका इस प्रकार से पूछा गया है कि lekhan Kaushal ka Arth, lekhan Kaushal ka Arth, परिभाषा एवं महत्व की विवेचना करें कि आखिर लेखन कौशल का क्या अर्थ है, क्या परिभाषा है और क्या महत्व है, इसके बारे में विवेचना करना है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, एक इजी सा लैंग्वेज में हम लोग इसको जानने का प्रयास करते हैं। उसके साथ साथ आपको घबराने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इसका PDF भी आपको मिलने वाला है। अब देखिए, बात आता है कि PDF आपको कहाँ मिलेगा, तो PDF आपको WhatsApp Group में मिलेगा दोस्तों, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। उसके साथ साथ AEC Hindi semester one और अन्य भी सब्जेक्ट के VVI question का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ, वहाँ से आप लोग अन्य सब्जेक्ट का भी तैयारी कर सकते हैं। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले हम लोग समझते हैं दोस्तों कि आखिर लेखन कौशल किसको कहते हैं, है ना, लेखन कौशल किसको कहते हैं। देखिए तो लेखन, लेखन कौशल की अगर बात करें तो लेखन कौशल को इंग्लिश में बोलते हैं राइटिंग स्किल्स। क्या बोलते हैं? राइटिंग स्किल्स। देखिए जब आप बचपन में हुए होंगे ना, बचपन मतलब जब आप, जब आप स्कूल में पढ़ रहे होंगे तो सर आपको बोले होंगे कि बाबू अपना राइटिंग स्किल सुधारो। क्या सुधारो? अपना राइटिंग स्किल सुधारो। राइटिंग स्किल सुधारो कहने का मतलब क्या? अपना राइटिंग ही मत सुधारो, लिखने का तरीका सुधारो। ठीक है, उसके अंतर्गत में जितना चीज आता है ना वो सुधारो, खाली राइटिंग ही नहीं सुधारना है, लिखने का तरीका भी सुधारना है, है ना, कि कैसे उसमें से पाई देना है, किस तरह से आपको लिखना है, क्या सोच के लिखना है, क्या आप उसमें लिखें जो देखने वाले को भी अट्रैक्ट लगे। तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं? लेखन कौशल कहते हैं। मीन्स बेहतर ढंग से लिखना ही क्या कहलाता है? लेखन कौशल कहलाता है। ठीक है, अब हम लोग इसको बेटर तरीके से समझते हैं, इसको विस्तार से समझने का प्रयास करते हैं कि कैसे कैसे हम लोग को एग्जामिनेशन में लिखना है। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले आपको लिखना है लेखन कौशल का अर्थ। क्या लिखना है? लेखन कौशल का अर्थ। तो इस प्रकार से बताया गया है कि अपने भावों और विचारों की अभिव्यक्ति जब लिखित रूप में किया जाता है तो उसे लेखन कौशल कहते हैं। ठीक है, मीन्स जब अपने भाव को, अपने भाव को, अपने विचार को क्या करते हैं, लिखित रूप में व्यक्त करते हैं, मीन्स लिख करके बताते हैं ना, तो उसी को क्या कहते हैं? लेखन कौशल कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? लेखन कौशल कहते हैं। ठीक है, बताया क्या है कि इसे लिखित अभिव्यक्ति भी कहा जाता है। मीन्स लेखन कौशल को जो है ना लिखित अभिव्यक्ति भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लिखित अभिव्यक्ति भी पू-, कहा जाता है। कोई पूछेगा आपको एमसीक्यू में पूछ सकता है कि लिखित अभिव्यक्ति किसको कहा जाता है, तो लेखन कौशल को कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए बताया गया है कि ले-, लेखन कौशल के संदर्भों में हमारे देश के महान विद्वान, दार्शनिक, लेखक रविंद्रनाथ टैगोर जी ने कुछ कहा है।
लेखन कौशल के बारे में जो है ना हमारे देश के एक महान विद्वान हैं, ठीक है, दार्शनिक हैं, लेखक हैं रविंद्रनाथ टैगोर जी, जिन्होंने इनके बारे में कुछ कहा है। तो इनके बारे में क्या कहा है, तो देखिए कहे हैं कि लेखन कला मानवीय कल्पनाओं की अभिव्यक्ति है। लेखन कला क्या है? मानवीय कल्पनाओं की अभिव्यक्ति है, ठीक है। ये किसने कहा है? रविंद्रनाथ टैगोर ने कहा है। अब देखिए इसका मतलब क्या होता है, इसकी अर्थ, तो इसकी अर्थ का देखिए, अगर इसकी अर्थ की बात करें देखिए बताया गया है कि कहने का अर्थ है कि अपने मन की कोरी कल्पनाओं को लेखन कौशल के माध्यम से अभिव्यक्ति को व्यक्त करना ही कला है। मीन्स कहने का मतलब यह है कि अपने मन के जो भावनाएं हैं, अपने मन के जो भावनाएं हैं, विचारें जो हैं, कल्पना जो है, उसको लिख करके जो है ना व्यक्त करना ही क्या कहलाता है? लेखन कौशल कहलाता है। ये क्या होता है दोस्तों? एक कला होता है। क्या होता है? एक कला होता है। ऐसा नहीं कि उसमें कुछ भी तरीके से लिखते हैं, ठीक है, उसको व्यवस्थित करके लिखना पड़ता है ताकि आप देखने वाला भी जो है ना, पढ़ने वाला भी क्या हो जाए, अट्रैक्ट हो जाए, उसको लगे कि हाँ इसमें से कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। देखिए बताया जाता है कि व्यक्ति अपनी अभिव्यक्ति को कविता, कहानी, शायरी, उपन्यास, व्यंग, कोष्ठ, डायरी, यात्रा अनुभव, मीम्स आदि में व्यक्त करते हैं। मीन्स बोला गया है ना कि लोग जो है ना अपने अभिव्यक्ति को कविता, कहानी, शायरी, उपन्यास के जरिए से जो है ना क्या करते हैं, व्यक्त करने का प्रयास करते हैं। कभी कभी देखे होंगे लोग व्हाट्सअप वगैरह चलाते हैं, ठीक है, लोग व्हाट्सअप वगैरह चलाते हैं, जब लोगों को तकलीफ होता है ना तो क्या करते हैं, अपने अपने स्टेटस में जो है ना सैड सैड स्टोरी डालते हैं, है ना, मतलब अपने विचारों को व्यक्त करते हैं, दूसरों को बताते हैं कि हम क्या हैं, दुख हैं। तो उस तरह से लोग क्या करते हैं, मीम्स बना करके डालते हैं, शायरी लिख करके बताते हैं। मतलब लिखना, लिखना ही क्या, अपने भावों को प्रकट करना ही क्या कहलाता है, लेखन कौशल कहलाता है, ठीक है। यहाँ तक हम लोग समझ गए। अब देखिए क्वेश्चन में भी बोला था कि इसके परिभाषाओं को बताएं कि इसके, इसके क्या-क्या परिभाषा है, है ना, इसके परिभाषाओं को अलग-अलग भागों में बांटा गया। देखिए बोला गया है कि भाषा की ध्वनियों को जब लिखित रूप में व्यक्त किया जाता है तो उसे लेखन या तो लिखित अभिव्यक्ति कौशल कहते हैं। मीन्स भाषा, भाषा के जितने भी ध्वनि है, भाषा के जितने भी ध्वनि है उसको व्यवस्थित रूप से लिख, लिखना क्या कहलाता है, लेखन कौशल कहलाता है, ठीक है। दूसरा, अपने भाव और विचारों को, अपने भाव और विचारों को लिखित रूप में व्यक्त करने की प्रक्रिया को लेखन कौशल के नाम से जाना जाता है। मीन्स अपने भाव को, अपने विचारों को, अपने कल्पना को जो है ना लिखित रूप में व्यक्त करने की प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, लेखन कौशल कहते हैं। नेक्स्ट आगे बताया गया है कि भाषा के ध्वनियों को प्रतीकों के द्वारा जब लिखित रूप में व्यक्त किया जाता है तो उसे लेखन कौशल कहते हैं। जैसे मान लीजिए भाषा के जो ध्वनि होता है ना, आ ई ए वो ऐसा ध्वनि जो होता है, तो भाषा के ध्वनियों को प्रतीकों के द्वारा क्या करना, लिखित रूप में व्यक्त करना क्या कहलाता है, लेखन कौशल कहलाता है। तो ये तीन तरीका, तीन जो था आपका परिभाषा था, किसका, लेखन कौशल का परिभाषा हो गया, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट हम लोग जाने का प्रयास करते हैं कि आखिर लेखन कौशल के कितने प्रकार होते हैं, लेखन कौशल के कितने प्रकार होते हैं, ठीक है। क्योंकि आपको इसका प्रकार भी पूछा हुआ, महत्व भी पूछा हुआ, ठीक है, तो हर चीज़ को हम लोग जानेंगे, है ना। इसका परिभाषा को जान गए, इसके अर्थ को जान गए, अब हम लोग इसके प्रकार को जान लेते हैं, उसके बाद हम लोग जानेंगे कि लेखन कौशल का क्या महत्व होता है, ठीक है। और अब मैंने आपको जैसा कि बताया था, आपको बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है दोस्तों, इसका PDF भी आपको WhatsApp Group में मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ। उसके साथ साथ AEC_1_hindi का पूरा टोटल तैयारी करवाया जाएगा, उसके साथ साथ जितने भी सब्जेक्ट हैं आपके सारे तैयारी करवाए जाएंगे। मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा कि सर मुझे इस सब्जेक्ट का तैयारी करना है, मैं उसका जल्द से जल्द तैयारी करवाने का प्रयास करूंगा, ठीक है। उसके साथ साथ और सारे सब्जेक्ट का तैयारी करा दिया गया है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, वहाँ से आप लोग चेक कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए कहा गया है कि लेखन कौशल तीन प्रकार के होते हैं। लेखन कौशल जो कितने प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं, जिसका वर्णन निम्नलिखित है, जिसका वर्णन जो है ना निम्नलिखित रूपों में किया गया है, ठीक है। पहला है सुलेख। सुलेख का मतलब होता है सुंदर सुंदर लिखना। सुलेख का मतलब क्या होता है, सुंदर लिखना, ठीक है। दूसरा होता है अनुलेख। अनुलेख का मतलब देख के लिखना होता है, क्या होता है, देख के लिखना। और तीसरा होता है श्रुतलेख। क्या होता है, श्रुतलेख, जिसको हम लोग बोलते हैं सुन के लिखना। अब कभी क्लास में जब पढ़ रहे होंगे, स्कूल में जब पढ़ रहे होंगे, तो आपके टीचर कभी श्रुति लेख लिखाए होंगे, है ना। श्रुति लेख का मतलब होता है सुन सुन के लिखना, कि टीचर आपको बोलते जाएगा और आपको लिखना है, ठीक है, शुद्ध तरीके से लिखना है कि आप शुद्ध लिख पाए। उस टीचर वहाँ पे देखता है कि आप शुद्ध शुद्ध लिख पा रहे हैं कि नहीं लिख पा रहे हैं, ठीक है। उसी को हम लोग क्या कहते हैं, श्रुति लेख कहते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग जानते हैं कि एक एक करके इसको समझने का प्रयास करते हैं कि सुलेख किसको कहते हैं, अनुलेख किसको कहते हैं, इसके, इसके बीच में क्या क्या प्रक्रिया है, सब कुछ हम लोग जानने का प्रयास करते हैं। अब देखिए अगर सुलेख की बात करें, सुलेख में देखिए बताया गया है कि सुंदर लेख को सुलेख कहते हैं, मीन सुंदर सुंदर लिखने को ही हम लोग क्या कहते हैं, सुलेख कहते हैं। और सुलेख का lekhan Kaushal शिक्षण में क्या है, विशेष स्थान है। और सुलेख का लेखन कौशल शिक्षण में विशेष स्थान है कि मान लीजिए अगर आप कुछ चीज़ों को लिखते हैं और एकदम सुंदर तरीके से लिखते हैं दोस्तों, तो सबका ध्यान जो है क्या हो जाएगा, अट्रैक्ट हो जाएगा, मीन्स वहाँ पे जरूर से जरूर जाएगा, ठीक है। और आप अगर कितनों सही लिख लीजिए, आप कितनों सही लिखिए, लेकिन आप गलत तरीके से लिखेंगे तो वहाँ पे उसका ध्यान जाएगा, लोगों का ध्यान जाएगा क्या, नहीं जाएगा, ठीक है। बोला गया है कि एक सुंदर लेख में निम्नलिखित गुण होना चाहिए। एक सुंदर लेख जो होता है ना, उसमें निम्नलिखित गुण होना चाहिए। पहला गुण क्या है कि परस्पर वर्णों में तथा वर्णों का मात्राओं के साथ आकार की दृष्टि से अनुपात हो, ठीक है। कि जितने भी आप वर्ण लिखें, जितने भी आप अक्षर लिखें, ठीक है, उसमें से मतलब सेम डिस्टेंस से लिखें, डिस्टेंस आपको कायम करके रखना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि एगो दो फीट के दूर में लिख देंगे, पाँच फीट के दूर में लिख देंगे, सो ठीक है। डिस्टेंस आपको क्या करना है, कायम करके रखना है। जितना डिस्टेंस आप पहला में दिए उसी, उसी का डिस्टेंस जो आप दूसरे तरीके दूसरे में दीजिएगा, ठीक है।
फिर दूसरा देखिए, दूसरा लिखा हुआ है कि देवनागरी लिपि के वर्गों में पाई का चिन्ह लेख को सुंदर बनाने में बहुत महत्व रखता है। यदि पाई सीधी होगी तो वर्ण सुंदर बनेगा और पाई का कोण जो है ना 90 डिग्री पर होना चाहिए। जैसे बोला गया देवनागरी लिपि, देवनागरी लिपि मतलब हिंदी तरीके से हम लोग लिखते हैं ना, तो उसमें जो है ना पाई का मान जो है ना बहुत अधिक होता है। अगर हम लोग कोई लिख, कुछ चीज़ लिखते हैं, कोई चीज़ में अगर हम लोग पाई वगैरह नहीं देते हैं ना, तो वो लेख जो है ना सुंदर लगता नहीं है, ठीक है। और जब मान लीजिए अगर हम लोग पाई देते भी हैं तो पाई को क्या करना चाहिए, एकदम सीधे तरीके से लिखना चाहिए। पाई को क्या करना चाहिए, सीधा देना चाहिए 90 डिग्री। कैसा बनना चाहिए वो, 90 डिग्री बनना चाहिए, ताकि आपका जो वर्ड बने, आपका जो अक्षर हो एकदम स्ट्रेट हो, ठीक है। स्ट्रेट रहेगा तो देखने में भी क्या रहेगा, बोल्ड लगेगा, अच्छा लगेगा देखने में, ठीक है। फिर नेक्स्ट देखिए बोला गया है कि देवनागरी लिपि के वर्गों पर सिरो, सिरोलेखा लगाना अनिवार्य माना जाता है, ठीक है। देवनागरी लिपि के वर्गों पर, देवनागरी लिपि के वर्ग पर जो है ना सिरोलेखा लगाना अनिवार्य होता है, अतः प्रत्येक शब्द पर सिरोलेखा अवश्य हो, ठीक है। प्रत्येक जितने भी शब्द होते हैं ना उस पर सिरोलेखा अवश्य लगाया जाता है और सिरोलेखा जो है ना बिल्कुल सीधी होनी चाहिए, ठीक है। जब हम लोग वर्ड लिखते हैं तो वर्ड के ऊपर में जो है ना लाइनिंग देते हैं, ठीक है, तो वो लाइनिंग जो है ना दोस्तों कैसा होना चाहिए, बिल्कुल सीधा होनी चाहिए, ठीक है। तो ये हो गया सुलेख के क्या गुण, ठीक है। अब हम लोग जानते हैं दूसरा, दूसरा में क्या था, अनुलेख। अनुलेख किसको कहते हैं इसके बारे में हम लोग जानते हैं। देखिए बताया जाता है कि किसी आदर्श लिखाई का हुबहू अनुकरण करना अनुलेख या अनुलिपि कहलाता है। मीन्स देख देख के लिखना है क्या कहलाता है, अनुलेख कहलाता है। और इस समय ये, ये चीज़ जो है ना हम लोग स्कूल में करते थे। स्कूल में क्या करते हैं सर कि आपको बोर्ड पे लिखाते जाते हैं और आप बोर्ड पर से लिखते जाते हैं, ठीक है। तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, अनुलेख कहते हैं। मीन्स देख देख के लिखने कोई, देख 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 के लिखने के कला को हम लोग क्या कहते हैं, अनुलेख कहते हैं, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट बताया गया है कि इसमें छात्र शिक्षक के आदर्श लेख का बिल्कुल हुबहू अनुकरण करते हैं। इसमें छात्र क्या करते हैं, शिक्षक के द्वारा लिखे गए, मीन्स शिक्षक जो लिखते हैं उसके द्वारा हुबहू कॉपी कर लेते हैं, उसी को, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, अनुलेख कहते हैं, ठीक है। बताया गया कि शिक्षक तख्ती या कॉपी पर वर्ण या शब्द लिख देता है और बच्चे देख करके ठीक वैसा ही लिखने का अभ्यास करते हैं। शिक्षक क्या करते हैं, तख्ती पर मीन्स बोर्ड पर या तो कॉपी में क्या करते हैं, वर्ण लिख देते हैं, कुछ लिख देते हैं और, और विद्यार्थी क्या करते हैं, उसी को देख करके ठीक वैसा ही लिखने का प्रयास करते हैं, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, अनुलेख कहते हैं। क्या कहते हैं, अनुलेख कहते हैं, ठीक है। तो ये दूसरा भी आपका कंप्लीट हो गया। अब लोग देखिए तीसरा की बात करें, तीसरा में क्या लिखा हुआ, श्रुतिलेख। श्रुतिलेख मैंने आपको समझाया था कि पहले टीचर क्या करते थे, पहले जब आप पढ़ते होंगे तो टीचर क्या करते थे, बोलते थे और बोलते थे बाबू तुम लिखो अपने से, मीन्स श्रुतिलेख लिखवाते थे, है ना। और वो देखते थे कि आप, आप लिखने में कितना तेज हो, मीन्स किस तरीके से लिखते हैं, शुद्ध शुद्ध लिख पाते हैं कि नहीं लिख पाते हैं, ठीक है। तो देखिए बोला गया है श्रुतिलेख में छात्र सुने हुए ध्वनियों को लेखनीबद्ध करते हैं, ठीक है। तो श्रुतिलेख का मतलब होता है कि छात्र जो है ना क्या करेंगे, शिक्षक, शिक्षक के द्वारा बोले गए वचनों को जो है ना, बोले गए भाषाओं को लिखेंगे, ठीक है। मैं शिक्षक जो जो बोलते जाएगा वो उसकी वाणी को लिखते जाएंगे, ठीक है।
श्रुति लेख में सुंदर लेख का इतना महत्व नहीं है। श्रुति लेख में जो ना सुंदर लिखने से मत महत्व नहीं है, ठीक है, वो आपको क्या करना पड़ेगा, शुद्ध होना पड़ेगा, ठीक है। जो आप वर्ड लिखेंगे, जो अक्षर लिखेंगे, वो क्या रहना चाहिए, शुद्ध रहना चाहिए, सही सही होना चाहिए, ठीक है। तो इसका महत्व इसमें से बहुत ज़्यादा है। फिर कहा गया, फिर कहा गया है श्रुति लेख का उद्देश्य छात्रों की श्रवणोद्रिय को पूर्ण शिक्षित करना भी है, ताकि वह भाषा के शुद्ध रूप को सावधानी से सुन सके, ठीक है। मीन्स श्रुति लेख का उद्देश्य यह भी है ना कि छात्र जो है बढ़िया से सुने, उसके साथ साथ जो भाषा उनको बोला जाए, जो वर्ड उनके बोला जाए, वो सावधानी पूर्वक से शुद्ध रूप में जो है उसको लिखें, ठीक है। नेक्स्ट बताया गया है कि इसमें बच्चे की लिखावट में सुडौलता, स्पष्टता व गति लाना भी उद्देश्य रहता है, ठीक है। इसमें से इसमें से इसका उद्देश्य क्या रहता है कि बच्चे की लिखावट सुधारना, है ना, इसका स्पष्टता कि किस प्रकार से आप लिखेंगे, एकदम शुद्ध शुद्ध लिखना, ठीक है। और गति की आप लिखने का गति कैसा रहेगा, आपका लिखने का कितना कितना तेजी से आप लिख सकते हैं और कितने शुद्ध शुद्ध तरीके से लिख सकते हैं, वो इसका उद्देश्य होता है। मीन्स तो lekhan Kaushal ka Arth हम लोग इस तरह से कह सकते हैं कि अपने भावों को, अपने विचारों को लिख करके व्यक्त करना ही क्या कहलाता है, लेखन कौशल कहलाता है। और इसके अंतर्गत जो है ना हम लोगों को इन चीज़ों का ज्ञान होता है कि हम लोगों को किस प्रकार से लिखना चाहिए ताकि किसी का भी अट्रैक्शन जो है वो वर्ड पे चला जाए, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट की, नेक्स्ट की बात करें तो नेक्स्ट में है लेखन कौशल का उद्देश्य कि आखिर लेखन कौशल का क्या उद्देश्य है। अगर हम लोग लेखन कौशल सीख जाते हैं मान लीजिए, तो इसका कुछ तो उद्देश्य होना चाहिए, कुछ तो महत्व होना चाहिए, तो क्या महत्व है, है ना। तो देखिए बताया गया है कि इसका उद्देश्य होता है कि वर्णों को ठीक ठीक लिखना सीखना। मान लीजिए आप अगर आप कोई वर्ड लिखते हैं, लेखन कौशल का अर्थ, महत्व क्या होता है, तो मान लीजिए अगर आप कोई वर्ड लिखते हैं, कोई भी अक्षर लिखते हैं, तो कोई भी अक्षर को क्या करना, ठीक ठीक लिखना, मीन्स सही तरीके से लिखना, गलत लिखना नहीं, ठीक है। फिर देखिए दूसरा है कि सुंदर लेख का अभ्यास करना, कि अगर आप कुछ चीज़ों को लिखते हैं तो उसको सुंदर सुंदर लिखने का प्रयास करें, ठीक है। फिर तीसरा है शुद्ध अक्षर विन्यास का ज्ञान करना, ठीक है, कि अगर आप कोई भी अक्षर लिखते हैं ना, कोई भी अक्षर जानते हैं तो वो उन अक्षरों का जो है ना शुद्ध शुद्ध तरीके से जानना कि ये अक्षर सही तरीके से जाना, ऐसा नहीं कि कुछ भी लिख देना गलत तो ठीक है, उसको सही सही तरीके से लिखना। फिर नेक्स्ट देखिए फोर में है वाक्य रचना के नियम से परिचित होना, कि वाक्य किस प्रकार से बनाया जाना चाहिए उसके नियम से परिचित होना, है ना। ऐसा नहीं कि वाक्य किसी भी तरीके से बना देंगे, ठीक है, कैसे लिखेंगे उसको जानना, लिखने का तरीका को जानना। फिर पांचवा में है विचार तार्किक क्रम से प्रस्तुत करना, ठीक है, अपना जो विचार आएगा उसको वचनबद्ध तरीके से प्रस्तुत करना, मीन्स ठीक है, निम्नलिखित रूपों में प्रस्तुत करना, ठीक है, बढ़िया रूप में प्रस्तुत करना ही क्या कहलाता है, विचार तार्किक कहलाता है।
फिर देखिए अनुभवों का लेखन करना, ठीक है, आपका जो अनुभव होगा उसको क्या करना, उसमें से लिखना। लोग जो है ना लेखन कौशल के अंतर्गत इन चीज़ों का महत्व सीखते हैं, ठीक है, इन चीज़ों का महत्व होता है। फिर देखिए सातवां है लिपि, शब्द, मुहावरों का ज्ञान होना, ठीक है। इसके अंतर्गत में क्या क्या सीखते हैं लोग, लिपि के बारे में जानते हैं, शब्द के बारे में जानते हैं और मुहावरों का जो है ना ज्ञान सीखते हैं कि कहाँ पे मुहावरा लगाना है, कहाँ पे कौन सा लिपि लगाना है, कहाँ पे कौन शब्द का प्रयोग करना है। सो ठीक है, किसके अंतर्गत, लेखन कौशल के अंतर्गत। फिर देखिए एट में है कि वाक्य रचना, शुद्ध वर्तनी, विराम चिन्हों का प्रयोग सीखना। बच्चे जो हैं इसके अंतर्गत में क्या क्या सीखते हैं, वाक्य की रचना करने के लिए सीखते हैं, शुद्ध शुद्ध लिखना सीखते हैं, बात करना सीखते हैं, विराम चिन्ह, विराम चिन्ह का कहाँ कहाँ प्रयोग होता है, फुल स्टॉप का कहाँ प्रयोग होता है, ठीक है, इन्वर्टेड कॉमा का कहाँ प्रयोग होता है, ये सब ये सब चीज़ जो है ना इसके अंतर्गत में बच्चे सीखते हैं। नेक्स्ट नाइन में बोला गया है कि छात्रों को लेखन कौशल में निपुण बनाना। इसका सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या होता है कि छात्रों को जो है ना लेखन कौशल में निपुण बनाना, कि छात्र जो है बेटर तरीके से सब कुछ लिख सकें, अपने अभी अपने विचारों को व्यक्त कर सके, ठीक है, अपने भावनाओं को व्यक्त कर सके और बढ़िया तरीके से व्यक्त कर सके, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, ये क्वेश्चन खत्म हो गया, ठीक है। और इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन होंगे सारे के सारे क्वेश्चन आपको इस चैनल पर करवाए जाएंगे, आपको बिल्कुल बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो इससे रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन होंगे तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें कि सर मुझे ये क्वेश्चन चाहिए। उसके साथ साथ अपने दोस्तों के साथ वीडियो को जरूर शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।